नमस्कार दोस्तों आपका मारे यूट्यूब चैनल शुक्राज मशीन दी कंपनी नानगना मशीन दी कंपनी में सवागत है आज मैं आपको अपनी फैक्टरी में लेकर रहा हूं नानगना मशीन दी कंपनी आप देख सकते हैं बोर्ड लगा हुए नानगना मशीन दी कंपनी शुक्राज मिशीन देख सकते हैं मारा ओफीस है साथ ही में फैक्टरी है मारी आज हो मैं आपको सब भी टाइप की आपे मिशीन मिल जाएगी आपको एजस्केरिंग नोड़ुबुक वाली नैपकेन वायर नेल स्क्रू बार्बर वायर किसी भी टाइप की मशीन चाहिए आप ले सकते हैं हमारे से अब हम आपको नदर लेके जलताल आप फैक्टरी में मशीज के बारे में बताता हूं और ऑफिस भी द刚टा हूं आपको आज एगा हम दोस्तों यह मारा ऊफिस है आप देख सकते हैं कि दोस्तों किसी ने कोई भी मजिन लेनी एख और दोस्तों कि शीक्ने कोई भी मिजीट कर सकता है तो जब मर्जी आ ना थे मेरी मेची खर भेढ़ आख़ कर सकता है तो अपनी सीटी से बैच ह Congress वहां से पेइमेट करें यहां से मशीन रिपाइच जाएगा अपने गर से बैठे और करो जो भी चाहिए आपको बन भीके दस दिन में पर मशीन डिलिवर हो जाएगी गर पर तो दोस्तों बने रहे हैं वीडियो में मैं आपको और भी मशीन के बारे में जानकारी देता हूं वीडियो को लाज तक जूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक और शेयर जूर करना दोस्तों आपके लिए मैं रोज नए ने बिजनेस आइडियस लेकर आता रहता हूं आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनेस आइडियस लेकर हैं जिसको आप बिजनेस भी आज इंची तक आठी तक स्कुर्यू आपका कोई बी बीसाइज अब नाना है आधी इंची जेड़ इंची एक इंची दो इंची नो पी आपको हैं चाहिए थी आपको इस आप कि मेशीन के बारे में सारी जानकारी मेशीन कैसे लेना है तो वीडियो को लास तक दूर देखना वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें वीडियो को तो दोस्तों यह सबसे पहले मैं आपको मशीन दिखाऊंगा यह वायर नेल मेकिंग मशीन एक अदी इंची से लेकर चार नची तक कील बनाती है कांटी कहते हैं जिसको साथ में फोटो दिखा रहा हूं आपको यह बनाएगी ऐसा प्रड़क्ट बनाएगी वायर नेल मेकिंग वायर नेल तो इसमें फुली आटमेटिक मशीन है आप देख सकते हैं वायर स्टेंड है कि लेते हो तो आप किसी लोकल स्पलियर रें तो आपको मलखे डेंगे अगर आपो मुझीन हपार प्ली मिलेगी और बसे बस्त्ड तो आप देख सकते हैं यह वायर स्टेंड है रीको कमे देखोगे तो आप बनुटेंड हो ऐसा तैंड नीः नीःट हो यह फूरा हैवि डू आप्ठाइब कर दो तो गिर जाता है यह पूरा है वीडुटी वायर स्टैंड है इसमें आपने बाइर का रॉल यहाँ पर रखना है इसके ओपर यहां पर इंसर्ट होएगा बस ऑटमाटिक बने कील्टा जाएगा तो यह का एक मशीन में कील ईडरी हो जाता है अदी इंची स इसमें जैसे होता है, अगर आपने सभी टाइप के कील नाने हैं, तो आप तीन मशीन लगा सकते हैं वार नेल में, एक दो इंची वाली लगाओ, एक चार इंची वाली लगाओ और एक शे इंची वाली लगाओ, इसमें पी प्रड़क्शन भी जादी निकलेगी और सभी आता हूं, तो आपको सारा समय लग जाएगा कि मशीन की वर्किंग ऐसे है, तो अभी हम नेक्स मशीन पर जाते हैं, इसमें जैसे बन जाते हैं, तो इसको पॉलिशिंग डरम में डालते हैं, जिसे इसकी जो रस लगा होगा, कुछ भी होगा, और लगा है, तो वो सारा यहां में ड़ोः में पाकिंग करके स्कृ पैंटाे में बुक्षेडिन जो उते हैं, कील इंते हैं, जो इक और पतला कील भी होगता है, ख़्म कील बाक नीख, विक दूभा कryल मी जो बसक भी छा जो। लिया है, तो आप इसको करेसे बीचा के हैं, तो आप इसको जाए बे दोस्तों जैसे मैं आपको बताया है फुली आउटमेटिक मशीन है देखे जैसे वीडियो में वाइर लगा दिया तो आउटमेटिक पर स्कील बनके नीचे से गिरता जा रहा है बस हमने कुछ नी करना है समय काम जाधा एक रोल वायर स्टैड में रखके वायर का लगा देना ह तो आटमेटिक बनके की निगलता जाएगा, फुली आटमेटिक मशीन है यह अभी हम नेक्स मशीन पर आ रहे हैं, यह दो मशीन का सेट होता है जैसे, यह दोनों मशीन वर्क करेंगे तो प्ड़क्ट बनेगा, जो सबसे पहले बात करेंगे इस मशीन की, यह हैडर मशीन है, अपने screw देखा होगा जिसके उपर four-head होता है, minus- वाला sign होता है, L-key का sign, L-key लगता है, जिसके बोल्ट वाला होता है, जब माल बनेगा, जो हैडर मशीन है है, यह में बनेगा, इसमें बनेगा, इसमें सेमर्ण सा वसी टाइप का, वायर स्टेंड लगेगा, बस वायर डा इसमें आपने कोई भी बोल्ट को लाना है, हेक्सागोनल पनाना है, पोर एड़नाना है, तो इसी मशीन में बन जाएगा इसमें इसके भी वीडियो तखाऊंगा, मशीन की फुली आटमेटिक मशीन है, रोल लगाओ वायर का, वायर इंसर्ट करो तो पड़क्त बनके निकलता है, जो भी मटेरियल आपका इस मशीन से बनेगा हैडर से, उसको बस उठाके वायप डेटर में डाल तो इसमें थ्रेडिंग होके गरती जाएगी, किसी भी टाइप की थ्रेडिंग करनी है, आपने कोई भी टाइप की चूड़ी डालनी है, त्रेडिंग करनी है, जैसे आप की शीट मेटल की करनी है, ड्राइव ओल की करनी है, तो जैसे आप डाइप लगाओगे, वैसी थ्रेडिंग करके मशीन निकाल देगी, तो इन दोनों मशीन को लगा के आप किसी भी टाइप का स्क्र्यू बना सकते हो, छोटे से लेके बढ़ा तक किसी भी टाइप का, कोई की टाइप हो, शीट मेटल है, ड्राइव ओल है, कोई गुड़ स्क्र्यू है, कोई भी टाइप का स्क्र्यू आप इनमें बना सकते हो, तो जब भी आप मशीन मारसे लोगे मारा इंजीनिर जाएगा, आपके पास मशीन इंस्टॉल करके, आपको सारी ट्रेनिंग देके आए जैसे, वायर नेल भी एक ही, आपका होल से लेगा, स्क्र्यू भी वही होल से लेगा, तो आप दोनों मशीन लगा रहे हो, तो इसमें आपका डबल प्रॉफिट रहेगा, दोस्तों सबसे पहले मैं आपको हैडर की बीटे दुखाने लगा हूँ, अब देख सकते हैं वायर क पर देख सकते हैं, तो इसमें फ्रेड नेक्स मशीन में डलती है, जैसे मैंने आपको बताया है पहले, देखो इसमें फुली आटमेटिक मशीन है, आपने वायर लगानी है, आटमेटिक बनके प्रॉफिटा जाना है बस नीचे, इसके बाद ये जाएगा पॉलिशिंग ड् इसको आपने 10-20 मिनिट इसको, दस मिनिट आपने गुमाना है, गुमाने के पाथ इसको लखड़ी का पॉरदा डलता है, जात में लखड़ी का प्रॉधा डालके इसका जो ऑईल होगा, औल मूव हो जाएगा, अब देख सकते हैं, इसको ऑईल रिमूव होगा है, अब यह अपने स्क्रू डाला है यह सैंपल के लिए स्क्रू डाले हुए जैसे यह पूरी बर सकते हैं आप इसको उपर तक बर सकते हैं इसको वाइब्रेटर को इदको आप जैसे वाइब्रेटर में गूम के जा रहा है यह उपर इसक्रू गूम के ऐसे तो उसमें आजाएगे जहां स जासे Line में बर कर पूरे हो गए है पीशे वाइबरेटर जैसे स्क्रू बर जाया का बीश ख्याका कि आपने मेशीन्स ऑपरेड कर लेता है खुदी फुली आटमेटिक पर स्कुरू बनके निकलता जा रहा है इसमें आपका हैटर में हैट बन गया पॉलिशिंग ड्रम में पहले इसका और रिमूव हो गया पॉलिश भी हो गया साथ में और टूडी भी डल की यह थ्रेट भी डल गया पूरा कम्प्लीट इसने 10-20 मिशीन लगा हुए है यह को और सैटप लगा हुए है इसमें भी आप देख सकते हैं कितने हैडर लगे हैं कितने रोल ठ्रेड लगे हुए है अलकि पूरा कम्प्लीट सैटप लगा है वो लोगों इतना इसका डिमांड होती है श्क्रीव कि लो अलकि पूरा कम्प्लीट लगा हुए है इसमें अपने इसने ही ट्रीटमेंट लगा हुए जो अपने बठी वाला बोले मने बर्ण वाला वह भी प्लाट लगा हुए सारा इदेखो कितने मशीन लगे हुए हैं नेक्स में आगे चलता हूँ आपको यह पॉलिशिंग ड्रम ह इसका काम है पॉलिश करना तो दोस्तो यह कृट रह गा तो दोस्तो अगे से सास्व pos लगए उसके साथ में जब लगा जागा बॉयर नियल बस एक ही मशीन में रैडी हो जाएगा इसमें बना बगा के तो बस निए आदा गंटा है justice पांसो केजी का ड्रम है इसमें अपने वायर नेल डाल दिया तो लकडी के ब्रादे के साथ पॉलिश होके यहां से बार गिर जाएगा पस उसको आप अठाओ बोरी में डालो पैकर के बे सकते हो या डबे बॉक्स में डालनी है बॉक्स में डाल कर सकते हो और अगर स्क्रू व बनता है तो ऑईल लगा होता है इसके उपर जो उसका हैड़ बनेगा स्क्रू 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 बन आजी में आप खरी दो एंचे की शो सबी सब्सक्राइब जो जा रहे हो जो जा रहा हो इसे हो दो बागा रहे हो बहुत बड़ी है इसमें अपको प्रॉफिट मार्जिन बहुत बढ़िया रहता है। अगर आप लगा रहे हो अगर जो वारनेल नेल असानी सेऄं की पीशे आपको 10 पला ओंगा दस सेथ उसानी से बच जाएंगी और चुल्ब अजैताउस दौ्डेशिव यह वाले टुन आपको फिर्फी प्लाफिस उस iP — 5 %. के प्रॉफिट रहेगा और जो वाइर नेल में आपको पर केजी के पीशे 10 से 15 पर केजी का प्रॉफिट रहेगा तिस सभी फुली आटोमेटिक मशीन दोनों का जो रहाओ पर आपको रहेपूर दुर्गाबुर सो लो तो सबस्वर सस्ता पड़ेगा जो फ्रुम में लगता है वह होता है और जो वाइर नेल में लगता है वह ऑनली हईच भी वायर होता है कि वायर नेल का सिंपल प्रस्शास है बस रो लगाओ दो बनके निगल जाएगा पॉलिश करो पैक हिसकते हो प्रस्क्रुव वाली में होता है ट्रू आपने बना लिया तो दो टाइप के बाद में मार्तीन टाइप में बिखते हैं एक तो बना लिए सिंपल आपने पस सेयल आता हूं अभी ऊसमें रैडी हो गया पूरा रोल्स तौल के रेडी हो गया वर त्रम में हीट करके रोगे अधा गंटा ड्रम में हीट कर लिया चो लोगे आाकर ईट करनें के बाद आप उसका ड्रायर में डालो तो सूख के जो भी उसका पानी लगा होगा स्क्रूव में केमिकल लगा होगा तो बाहर हो जाएगा तो जो स्क्रूव का मार्किर में बिखने के लिए रह दिया दोस्तों यह ब्लैकोटिंग का परसाइस आप देखो यह बर्दनर लगा हुए नीचे ड्रम गूम रहा है तो स्क्रूव जैसे बनके रोल त्रैट से बनकर आएगा तो ब्लैकोटिंग करनी है आपने इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको बस 20 मिनट आदा गंटा गुमाना है नीचे से हीट से वह हीट भी हो जाएगा हीट होने पाद उसको बस बालिंक बाद ड्रैयर में आएगा तो देखो कितना बड़ी है ब्लैक कोटिंग भी हो गया उसका ड्रैयर में पानी में निगल गया है अपने यह तेन टाइप हों उसकी आपको वीडियो दो खाता हूं वह बहुत सिम्पल पर सथैस है श्क्रूर को डालके उसमें आधा गं कोई भी कलर नहीं करना तो सिंपल प्रोम रखना है बस बेरल में गुमाकियों स्कुआदा गंटा जिंग कोटिंग हो जाएगी उस्तों यह देखिए आप यह देखिए आप यह स्कुरू मशीन में बनकिया है तो ऐसा देखता है पहले इस सबसे पहले स्कुरू आएगा इसको ड्रम में डालेंगे ड्रम में डालके वाश करते हैं पानी से तो यह पानी जो होता है रिसाइकल होता रहता है यह देखो वाश हो रहा है वाश होने के बाद देखो स्कुरू कुछ ऐसा दिखेगा यह जैसे ड्रम से निकाला है स्कुर परके इसको डालते हैं एसेड में अब देखिए यह एसेड में डालते हैं जैसे सब सिक्रियू को बस इसको डालके बस निकाल लेना है इसको रखना है जादी जिर नहीं रखते है जादा समय नहीं रखते है इसको इसको बस ड्रम में डाला है तो इसको निकाल देना है बस इसको इसको पारी फिर से पानी में साफ करके इसको जो जिंक बैरल होता है ड्रम होता है जिसमें होए कि यह देखिये नोने जो पहले जिंक कुँव हुआ हुआ है उसको निकाल लेंげ उसके बाद जो अभी जो आइसीड में डालके लाए हैं उसको इसमें डाल देंगे स्क्रीव को निकाल लिया इन्होंने और दूसरा जो फिर से जिंक करना है वो ड्रम में रहे Japanese दाल देंगे आप हिए यह पेले जिंक मुआ हिसको नकाल दिया आप दुशिंक को ने इता है उसको डाल देंगे अंदर को мер किया अरिए यह एक द्रm की गया कि कापासेटी होती है कि इसको आदा गंटा इस ही में जो कैमिकल होता है जिंक कि इसमें देखो पीशे लगे तो इसको आपको golden color में डालना पड़ेगा ये दो खो भी golden एउनोने कोटिंग करनी है तो golden color में डालेंगे इत्थियाप बी गोlden color में डाला तो golden होगगे देखो स्क्रूउ सारा अगर आपने से अजितने करते है तो इसको इसको ड्रायर में डालो सिझ्ट रहेगा अगर और कोई कलर करना ओपर तो कलर वाले केमिकल में डाल दो बस वो स्क्रूब बनके रेडी हो जाता है इसके बाद उन्हें ड्रायर में डाल दिया है अब देखिए ड्रायर में डाल के बाद इसमें होता है बोरी में डाल देना है तो इसको आप मार्केट में सेल कर सकते हो। बहुत इजी परचाइसा कोई भी आदमी लगा सकता है इसको। कि इसको कोई भी और कोई भी जानकर है कि बारे में तो आप महार नी नीचे दिएकочки नमबर पर कeties कॉल परके में मेसिज कर लो अब को जानकरी के सबी मिल जाएगी। में अगर आपने उ Director ne मैसिज कीजिए हमें अपने डिटेल बेजिए आप पेवन्ट करवाओ जो भी 30% अडवांस होता है आपको विदिन 10 तू 15 डेस आपके यहां पर मिशीन डिलिवर हो जाएगी दोस्तो आपने मारी वीडियो लास्ट देखी आपका बहुत बहुत दन्यवाद ठेंक्यू पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबाले जिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लूट किये जाएंगे उसक तक बंड जेखी बीचानधजू झाल सेवियो सब्सक्स कियांओेगों कर्याला हिए जयstक्त दो काईयम्यर में देखी आपका बारता है देखने, जो आजै